हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा चटपटा कुरकुरा सा नाश्ता, जिसके आगे आप कचौरी और समोसा सब खाना भूल जाएंगे। ये नाश्ता जितना ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा है उतना ही ज़्यादा हेल्दी भी है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है दो आलू, तो इसे कद्दूकस कर लिया है मैंने, और साथ में ही डालेंगे आधा कप पत्ता गोभी, आधा कप शिमला मिर्च, दो बारीक कटा हुआ प्याज। आपके पास जो भी सब्जी हो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। और साथ में ही डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटा हुआ। अब चलते हैं इसमें कुछ मसाला ऐड करने। तो मसाला में ज़्यादा नहीं डालना है फ्रेंड्स, बस बहुत कम मसाला इसमें डालेंगे। तो सबसे पहले इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, आप इसके जगह चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और ये ज़्यादा नहीं डालेंगे हम, बस दो ही चम्मच डालेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। इससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। और साथ में ही ऐड करेंगे इसमें हम खड़ा जीरा एक चम्मच, थोड़ा सा कसूरी मेथी डालेंगे। इसे मैंने पहले ही रोस्ट कर लिया था फ्रेंड्स। और उसके बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब चाट मसाला, जिससे ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। और साथ में ही डालेंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक। तो अब इसमें हमें कुछ भी ऐड नहीं करना है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे अब पहले मिक्स करते हैं। तो हाथों से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिलाते हुए भी देखेंगे कि ये बाइंड हो रहा है या नहीं। अगर अच्छे से बाइंड नहीं हो रहा होगा तो एक चम्मच आप इसमें कॉर्नफ्लावर और डाल सकते हैं। तो ये अच्छे से मिक्स हो जा रहा है, देखने से ही लग रहा है। अगर आपको ये थोड़ा सा ज़्यादा ड्राई लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं फ्रेंड्स। वैसे सब्जियों में अपना ही मॉइस्चर होता है, जिसके वजह से ये अच्छी तरह से ये बाइंड हो जा रहा है। देख पा रहे होंगे इसमें मैंने बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं किया है, लेकिन अगर आपको ड्राई लगे तो इसमें पानी डाल सकते हैं। तो आप चलिए देख लेते हैं कि अच्छे से बाइंड हो रहा है या नहीं। इस तरह से चेक कर लेंगे तो ये अच्छी तरह से बाइंड हो जा रहा है। तो हथेली पे तेल या पानी लगाकर इस तरह से इसे शेप देते हुए बना लेंगे। तो सभी को इसी तरह से बना लेना है। आप अपने हिसाब से कोई भी शेप में इसे बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपके यहाँ अचानक से मेहमान आ जाए और आपको कुछ भी समझ में ना आए कि क्या बनाऊँ तो आप बेझिझक होकर इस नाश्ते को बना सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और कुरकुरा बनता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहता है ये। तो एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी बनता है फ्रेंड्स। तो इस तरह से मैंने सभी को बना लिया है दो तरह के शेप में। तो एक ओवल शेप और एक राउंड शेप में इस तरह से मैंने बना लिया है। अब चलते हैं चूल्हे की तरफ। तो इधर मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे तेल गर्म होने के लिए पहले ही रखा था, तो तेल भी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब इसे एक एक करके डालेंगे, एक साथ में पूरा नहीं डालेंगे। तो एक साथ में जितना आटे उतना ही एडजस्ट करके इसे डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है हमें, नहीं तो ये अच्छी तरह से कुक नहीं होगा अंदर तक। और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे ताकि अंदर तक अच्छी तरह से कुक हो जाए। डालने के बाद दो मिनट तक वेट करेंगे। दो मिनट के बाद इसे अच्छी तरह से हल्के हाथों से पलट लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही आसानी से पलटा जा रहा है, बिल्कुल भी चिपका हुआ नहीं है एक दूसरे से। तो इसी तरह से इसे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक, अच्छा सा कुरकुरा होने तक इसे फ्राई कर लेना है हमें। और इस नाश्ते में ज़्यादा तेल का भी यूज़ नहीं होता है फ्रेंड्स, ज़्यादा तेल नहीं सोखता है ये नाश्ता। तो आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और इसे हल्की हाथों से बीच बीच में पलटते भी रहेंगे ताकि ये सभी तरफ से अच्छी तरह से कुक हो जाए। तो देखिए इसका कलर चेंज होना भी स्टार्ट हो गया है। तो ये नाश्ता बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनता है। तो देखिए ये अच्छी तरह से कुक हो गया है, लेकिन हमें और भी इसे क्रिस्पी करना है, तो थोड़ा देर और इसे पकने देंगे इस तरह से। और देखिए ये कितना बढ़िया सा कलर आ गया है इसका। अब इस स्टेज पे इसे हम बाहर निकाल लेंगे तेल से। तो देखिए ये कितना क्रिस्पी और कितना कुरकुरा बना है, आपको देखने से ही लग रहा होगा फ्रेंड्स। तो एक बैच तो हमारा बन गया है और दूसरा जो बाकी का नाश्ता है उसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से आप इस नाश्ते को बना सकते हैं और मेहमानों को खुश कर सकते हैं, चाहे बच्चे हों या बड़े, घर में अगर कोई भी हो, किसी को भी आपको खुश करना हो तो आप इस नाश्ते को बना सकते हैं, उन्हें खिला सकते हैं, उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए ये दूसरा बैच भी मैंने इस तरह से डाल दिया है और इसे भी लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरह से क्रिस्पी कर लेना है फ्रेंड्स।
तो अच्छी तरह से उलट पलट कर सभी तरफ़ से अच्छी तरह से कुक कर लेंगे। और ये देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है। अब इस स्टेज पे इसे निकाल लेंगे। तो आप इस नाश्ते को कोई भी चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। और ये देखिए ये कितना कुरकुरा और कितना क्रिस्पी बना है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है, एक तोड़कर मैं दिखा रही हूँ। तो ये देखिए। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में।